वीडियो में बताई गई सारी दवाएँ सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए है और सारी इन्फॉर्मेशन इंटरनेट और थेरापेटिक बुक्स से ली गई है। किसी भी दवा के इस्तेमाल से पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। Hello everyone, welcome back to my channel. तो स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए फ्रेश वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं wound के बारे में। wound सुखाने के लिए या wound healing के लिए, घाव सुखाने के लिए कौन-कौन सी दवा का इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में हम आज देखने वाले हैं। इसमें हम कौन-कौन से एंटीबायोटिक्स का प्रयोग कर सकते हैं उसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे और किस प्रकार के घाव में कौन सी एंटीबायोटिक ज़्यादा कारगर साबित होगी वह उन सभी के बारे में हम जानेंगे और मेडिसिन के डोज और कब कब लेनी चाहिए उसके बारे में हम डिटेल रूप से देखेंगे। घाव में अगर दर्द हो और सूजन हो तब वैसे कंडीशन में एंटीबायोटिक के साथ साथ और क्या लेना चाहिए उसके बारे में भी हम डिटेल से देखेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें घाव की मेडिसिन के लिए, Wound healing के लिए, तो हमारा सबसे पहला मेडिसिन है Dalacin C three hundred M G. Dalacin C three hundred M G ये आपको मार्केट में Dalacin three hundred M G नाम से मिल जाएगा। और अगर इसके ड्रग नेम के बारे में बात करें तो इसमें क्लिंडामाइसिन पाया जाता है, क्लिंडामाइसिन होता है डालासिन सी में। अगर इसके डोजेज़ के बारे में बात करें कि डोजेज़ कैसे दिया जाता है तो नॉर्मल इन्फेक्शन में अगर घाव में ज़्यादा पस नहीं बन रहा हो और कुछ घाव जो हो ताज़ी हो या ज़्यादा क्रॉनिक ना हो तब वैसे कंडीशन में हम नॉर्मल इन्फेक्शन में डालासिन सी का three hundred M G B D के रूप में इस्तेमाल करते हैं। और वहीं अगर इन्फेक्शन सीवियर हो तब वैसे कंडीशन में हम Dalacin three hundred M G T D S रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए वीडियो आगे बढ़ाते हैं। आपने देख लिया कि डालासिन का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। डालासिन में क्लिंडामाइसिन कैप्सूल पाया जाता है। नॉर्मल इन्फेक्शन में हम Dalacin three hundred M G B D के रूप में इस्तेमाल करते हैं। वहीं सीवियर इन्फेक्शन में हम Dalacin three hundred M G T D S के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो हमारा अगला मेडिसिन है टैक्सिम ओ two hundred M G. ये एडल्ट के लिए होता है। टैक्सिमो और दो फॉर्म में पाया जाता है, टैक्सिमो वन हंड्रेड एम जी और फोर हंड्रेड एम जी और टू हंड्रेड एम जी के वेरिएंट में ये आपको मार्केट में मिल जाएगी। अगर इसके ड्रग नेम की बात करें कि इसमें कौन सा कॉम्पोजिशन पाया जाता है तो इसमें सेफिक्सिम पाया जाता है। और अगर इसके डोजेज़ के बारे में बात करें तो अगर नॉर्मल इन्फेक्शन है wound में तब वैसे कंडीशन में हम सिफिक्सिम यानी कि टैक्सिम ओ को 200 hundred M G B D के रूप में इस्तेमाल करते हैं, 200 hundred M G B D. और वहीं अगर इन्फेक्शन सीवियर हो तब वैसी कंडीशन में हम 200 हंड्रेड एम जी टैक्सीमो का टी डी एस के रूप में या फिर 400 hundred M G B D के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 400 या 200 hundred M G T D S के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए हमारा अगला मेडिसिन है Doxy 200 capsule. Doxy 200 M G का कैप्सूल ये आपको मार्केट में डॉक्सी नेम से इजीली अवेलेबल हो जाती है और मिल जाएगी आपको किसी भी ड्रग स्टोर में। अगर इसके ड्रग नेम या कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें डॉक्सीसाइक्लिन पाया जाता है। डॉक्सीसाइक्लिन एक बहुत ही असरदार दवा है घाव ठीक करने में, Wound healing में। ये हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक में या यूटीआई जब होता है तब भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसके डोजेज़ के बारे में बात करें तो नॉर्मल इन्फेक्शन में, अगर घाव में नॉर्मल इन्फेक्शन हो, ज़्यादा पस नहीं बन रहा हो और एक्यूट wound हो, तब वैसे कंडीशन में हम हंड्रेड एम जी इस्तेमाल कर सकते हैं डॉक्सी कैप्सूल का हंड्रेड एम जी बी डी। अगर इन्फेक्शन सीवियर हो तब वैसे कंडीशन में हम डॉक्सी कैप्सूल का 200 हंड्रेड एम जी बी डी के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो आगे बढ़ाते हैं। हमारा अगला मेडिसिन है Azithral 500 hundred M G. Azithral 500 hundred M G किसी भी ड्रग स्टोर में या मेडिकल स्टोर में आपको एजिथ्रल नेम से 500 हंड्रेड एम जी में इजीली अवेलेबल होती है और आपको मिल जाएगी। अगर इसके ड्रग नेम या कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें एजिथ्रोमाइसिन 500 हंड्रेड एम जी पाया जाता है। एजिथ्रोमाइसिन को रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसके डोजेज़ के बारे में बात करें तो नॉर्मल इन्फेक्शन में आप एजिथ्रोमाइसिन को 500 ओडी दे सकते हैं और अगर इन्फेक्शन सीवियर हो तब वैसे कंडीशन में आप 500 हंड्रेड एम जी बी डी भी दे सकते हैं। सीवियर इन्फेक्शन में अगर घाव में का इन्फेक्शन जो नॉर्मल है तब वैसे कंडीशन में 500 हंड्रेड एम जी ओ डी, अगर इन्फेक्शन सीवियर हो तब वैसे कंडीशन में आप 500 हंड्रेड एम जी एजिथ्रल बी डी दे सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं अगले मेडिसिन के बारे में। जो हमारा अगला मेडिसिन है वो है mega CV six hundred twenty five M G, mega CV छः सौ पच्चीस एम जी की। अगर इसके ड्रग के बारे में बात करें तो इस ये जो मेडिसिन होती है मेगा सीवी, ये दो मेडिसिन से मिलकर बनी होती है। इसमें दो कॉम्पोजिशन होते हैं। पहला जो कॉम्पोजिशन होता है वो एमोक्सिसिलिन 500 हंड्रेड एम जी और दूसरा जो इसमें सॉल्ट पाया जाता है वो होता है clavulanate one twenty five one hundred twenty five M G. इसमें क्लेवुलानेट और एमोक्सिसिलिन 500 हंड्रेड एम जी पाया जाता है। अगर इसके डोजेज़ के बारे में बात करें तो नॉर्मल इन्फेक्शन में अगर घाव में इन्फेक्शन नॉर्मल हो तब वैसे कंडीशन में हम six hundred twenty five M G वाली मेडिसिन मेगा सी बी छः सौ पच्चीस को बी डी के रूप में इस्तेमाल करते हैं। वहीं अगर इन्फेक्शन सीवियर हो तब वैसे कंडीशन में हम मेगा सी बी छः सौ पच्चीस एम जी वाले टैबलेट या कैप्सूल का इस्तेमाल टी I D यानी कि टी डी एस दिन में चार, तीन बार, सॉरी, तीन बार इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं अगले मेडिसिन के बारे में। जो हमारा अगला मेडिसिन है वो है मेरो 200 एम जी। मेरो एक बहुत ही असरदार दवा है, ये आपकी wound को हील करने में बहुत जल्दी हील करती है। अगर इसके नेम के बारे में बात करें तो नेम आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में मेरो 200 नेम से इजीली मिल जाएगा। मेरो 200 एम जी के में आपको इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। अगर इसके ड्रग नेम की बात करें कि इसमें कौन सा सॉल्ट पाया जाता है तो इसमें फेरोपेनेम 200 एम जी पाया जाता है। फेरोपेनेम 200 एम जी ये बुखार के कंडीशन में जब इन्फेक्शन हो रखा होता है तब भी मेरो का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर हम घाव में अगर इसका इस्तेमाल कर रहे होते हैं तब नॉर्मल इन्फेक्शन में मेरो 200 को बीडी के रूप में इस्तेमाल करते हैं। अगर इन्फेक्शन घाव में ज़्यादा हो, सीवियर इन्फेक्शन हो, तब वैसे कंडीशन में हम मेरो 200 एम जी को टी डी एस यानी कि टी I D यानी कि दिन में तीन बार या एट आवरली दे सकते हैं। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आपके घाव में इन्फेक्शन के साथ साथ घाव में दर्द और सूजन रहे, अगर घाव में दर्द भी है और सूजन भी है तब वैसे कंडीशन में हमें किन किन दवाओं का इस्तेमाल करना चाहिए। एक एंटीबायोटिक के साथ साथ आपको एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक का भी इस्तेमाल करना चाहिए, इससे घाव जो है आपकी बहुत जल्दी हील करेगी। तो सबसे पहला मेडिसिन जो है हमारा घाव में दर्द और सूजन रहने पे हम कौन सा इस्तेमाल करते हैं, तो सबसे पहला मेडिसिन है हमारा Zerodol S P. Zerodol S P आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में इजीली मिल जाएगा। अगर इसके सॉल्ट के बारे में बात करें तो ये जो है मेडिसिन तीन सॉल्ट से मिलकर बना हुआ है। इसमें सबसे पहले पाया जाता है aceclofenac hundred M G. Aceclofenac आपको हंड्रेड एम जी इसमें पाया जाता है। वहीं serratiopeptidase seventy five M D M G पाया जाता है। ये जो जीरोडोल एस पी है ये तीन मेडिसिन से मिलकर बना हुआ है, एसिक्लोफिनेक, सेरेटियोपेप्टिडेज और पैरासीटामोल। अगर इसके डोजेज के बारे या कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें और इसकी स्ट्रेंथ के बात करें तो एसिक्लोफिनेक हंड्रेड एम जी पाया जाता है और वहीं सेरेटियोपेप्टिडेज सेवेंटी फाइव एम जी और paracetamol three hundred twenty five M G Zerodol S P में पाया जाता है। अगर इसके डोजेज के बारे में बात करें तो अगर आपको घाव में दर्द के साथ सूजन भी है तब वैसे कंडीशन में हम जीरोडोल एस पी को बी डी के रूप में यानी कि दिन में दो बार ट्वेल्व आवरली इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो चलिए अब हमारा अगला जो मेडिसिन है जो घाव में दर्द और सूजन रहने पे इस्तेमाल किया जा सकता है वो है आइबुजेसिक प्लस। आइबुजेसिक प्लस हमारा दूसरा मेडिसिन कौन सा है? आइबुजेसिक प्लस। ये जो आइबुजेसिक मेडिसिन है इसमें दो सॉल्ट्स पाए जाते हैं। पहला जो सॉल्ट है आइबुप्रोफेन 400 हंड्रेड एम जी और दूसरा जो सॉल्ट है वो है पैरासीटामोल 325 एम जी पाया जाता है आइबुजेसिक प्लस में। आइबुजेसिक प्लस में दो मेडिसिन पाए जाते हैं, आइबुप्रोफे प्रोफेन और दूसरा पैरासीटामोल 325 एम जी। ये एक एंटीपायरेटिक और एनाल्जेसिक मेडिसिन है। अगर इसके डोजेज के बारे में बात करें तो आइबुजेसिक प्लस आपको घाव में दर्द और सूजन रहने पर वन टैब बीडी के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि वन टैब ट्वेल्व आवरली दिया जा सकता है। तो ये तो थे ओरल मेडिकेशन जो आप अपने घाव को ठीक करने के लिए या जल्दी हील करने के लिए उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कुछ लोकल एप्लीकेशन यानी कि ऑइंटमेंट का, जो आपके घाव को ठीक करने में ज़्यादा सहायक साबित होंगे। आप मेडिकेशंस के साथ साथ इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो हमारा पहला मेडिकेशन है वो है ऑइंटमेंट है, वो है mega heal ointment. Mega heal ointment में अगर हम कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें एमॉर्फस हाइड्रोजेल पाया जाता है, जो wound के ड्रेसिंग में बहुत ही असरदार साबित होती है या किसी किसी wound में ज़्यादा गहरा हो जाता है तब टिश्यू रिपेयर करने में मेगा हील बहुत ही कारगर साबित होती है। हमारा दूसरा ऑइंटमेंट है बीटाडीन ऑइंटमेंट। बहुत ही काफ़ी नॉर्मल सी दवा है, किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाती है। अगर इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें बीटाडीन ऑइंटमेंट में तो इसमें पोविडीन आयोडीन ऑइंटमेंट पाया जाता है, जो कि घाव को सूखने में काफ़ी सहायक साबित होता है। और हमारा अगला ऑइंटमेंट है हीलोकाइंड ऑइंटमेंट। हीलोकाइंड ऑइंटमेंट को भी लोकल इस्तेमाल किया जा सकता है घाव को जल्दी ठीक करने के लिए। तो ये तो थे ओरल मेडिकेशन और लोकल एप्लीकेशन के लिए। अगर इसके बावजूद भी अगर आपकी घाव बहुत ज़्यादा दिनों तक रह रही है और आपकी घाव ठीक नहीं हो रहा है, तब ऐसे कंडीशन में डॉक्टर्स आपको इंजेक्शन लेने की सलाह देते हैं। तब घाव के लिए आपको मैं कुछ नॉर्मल जो इजीली अवेलेबल और घाव में ज़्यादा कारगर साबित हो होंगे वैसे इंजेक्शन्स का नाम बताता हूँ। तो सबसे पहला जो हमारा मेडिकेशन है इंजेक्शन के रूप में वो है zone S B. Zone S B आपको मार्केट में इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर पे zone S B one point five gram यानी कि डेढ़ ग्राम में के स्ट्रेंथ में ये आता है। जोन एस बी जो है वो दो सॉल्ट से मिलकर बना हुआ रहता है, सेफ्ट्रियाजोन वन थाउजेंड एम जी और सल्बैक्टम फाइव हंड्रेड एम जी। ये जो जोन एस बी होता है इसमें दो मेडिकेशंस होते हैं, दो सॉल्ट्स होते हैं, सेफ्ट्रियाजोन थाउजेंड एम जी और दूसरा जो सॉल्ट होता है वो है सल्बैक्टम फाइव हंड्रेड एम जी। अगर इसके डोजेज़ के बारे में बात करें तो इसको आई वी और I am लगाया जा लगाया जा सकता है, लेकिन जनरली जोन एस बी को हम जनरली आईवी यानी कि इंट्रावेनस देते हैं, यानी कि नस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसके डोजेस के बारे में बात करें तो इसको दिन में दो बार ट्वेल्व आवरली यानी कि one vial I V B D one vial आप दिन में दो बार इस्तेमाल ट्वेल्व आवरली कर सकते हैं। तो चलिए हमारा अगला जो इंजेक्शन है वो है Augmentin one point two gram, one point two gram का ऑगमेंटिन। ऑगमेंटिन में भी दो सॉल्ट्स पाए जाते हैं। पहला जो सॉल्ट्स होता है एमोक्सिसिलिन थाउजेंड एम जी और दूसरा जो मेडिकेशन होता है क्लेवुलानेट two hundred M G Augmentin में पाया जाता है। अगर इसके डोजेज़ के बारे में बात करें तो ये आईवी इसको लगाया जाता है और इसका भी इस्तेमाल ट्वेल्व आवरली यानी कि दिन में दो बार किया जा सकता है। तो हम इस चैनल पे हेल्थ, फिटनेस और डिजीज़ से रिलेटेड ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे लिए कोई भी सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। थैंक यू, जय हिंद।